बैटल बिट्वीन 4G वर्सेस 5G वाउ दूसर जब भी आप एक 20,000 की रेंज में स्मार्टफोन पर्चिस कनने जाते हो तो आपके मन में यह डाउट होता होगा हम 5G स्मार्टफोन या 4G हम कौन सा स्मार्टफोन जिसमें हमको काफी अच्छी अपको performance देखना को मिले बैटरी भी काफी अच्छा हमको देखना को मिले मेन बात हमको display और camera भी काफी अच्छा हमको देखना को मिले दोसो बहुत लोग कन्फूजन हो जाते हैं हम 5G पे जाएं या 4G पे जाएं दोसो आज की वीडियो में आपको टोटल तरीके से आपको कन्फूजन दूर कर दूँगा हमको 5G स्मार्टफोन लेना चाहिए या 4G दोसो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं 20,000 के रेंज में सबसे पॉपलर 4G 5G स्मार्टफोन के बारे में Redmi Note 10 Pro Max vs. Realme X7 5G अब दोसो मैं दोनलस स्मार्टफोन के वारे में बात करूँँगा किसका स्मार्टफोन का? Communications काफी अच्छा है, probability बैटरी काफी अच्छा ओar लाश्ट मैं आपको बताऊंगा आपको 4G स्मार्टफोन पर्चेस करना है चाहिए या 5G अगर दोस्ता अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पर पहली बार आयो तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिजे नमस्कार 7 में आपको देखने को मिलती है जो आपको 7 डेकलों सब्स्स करता है और में में प्रसेशर को अब जाले सब्स्सi का difference की अब मगते करते हैं, ईअ च्रिक परफॉमेंस के मामल में Realme X7 काफी बैटर है क्योंकि इसमें आपको 5G पर्चेसर आपको देखने को मिलता है अगर दोसे मैं दोनों स्मार्टफोन की UI के बारे में बात करूं तो Realme में आपको Realme UI आपको देखने को मिलता है जो की बेज़ है Android 7 पर और Redmi Note 10 Pro Max में आपको MIUI आपको देखने को मिलता है जो की बेज़ है Android 11 पर रेमें रूम के बारे में बात करूं तो Realme X7 में आपको 6GB के साथ आपको 128GB के आपको इंटला स्टोरेज आपको देखने को मिलती है जिसको आप एक्सपेंड नहीं कर सकते आपको देखने को मिलती है यूएफस और 2.1 की आपको स्टोरेज टाइप आपको देखने को मिलती है दूसरे साथ आप Redmi Note 10 Pro Max में जाओगे तो वहां आपको 6GB के साथ आपको 64GB की आपको इंटला स्टोरेज आपको देखने को मिलती है जिसको आप एक्सपेंड कर सकते हो LPDDR 4X की आपको रेम टाइप आपको देखने को मिलती है और UFS 2.2 की आपको स्टोरेज टाइप आपको देखने को मिलती है तो दोसो रेम रूम के मामले में दोनों स्मार्टफोन काफी बैट आ रहे क्योंकि एक साइड आपको अच्छी आपको रूम आपको देखने को मिलत अगर आपको तो स्टोर से कोई मतलब नहीं है अगर आपको अच्छी रेम चाहिए तो डेफिनेटली आप दोसरे डिमी नोटेंट पूमेक्स में जा सकते हैं क्योंगे इसमें आपको देखने को मिलता है डिस्पले के बारे में बात करूं तो रियल्मी एक सेबर में आपको 6. इसमें 2.4 इंच का आपको TYP में औरे डिमी नोटेंट प्रोमेक्स का वी बैट आ रहे है क्योंगे इसमें आपको ≤10 प्रेच्वेड आपको देखने को मिलती है आपको सूपर एमुलेट की आपको डिस्पले देखने को मिलती है, साथ में आपको 60Hz की आपको रिफ्रेशिंग रेट देखने को मिलती है, दूसरी साद आप Redmi Note 10 Pro Max में जाओगे, तो वहां आपको 6.67 इंच की आपको फुल एजडी पलाज आपको सूपर एमुलेट की आपको डिस्पले देखने को मिलती है, साथ में आपको 120Hz की आपको रिफ्रेशिंग रेट आपको देखने को मिलती है, दूसरी डिस्पले के मावने में Redmi Note 10 Pro Max कावी बैट आ रहा है क्योंकि इसमें आपको 120Hz की आपको रिफ्रेशिंग रेट आपको देखने को मिलती है, कैमरे के ब लगा लिया हुआ Redmi Note 10 Pro Max का कैमरा काफी बैटर है क्योंकि इसमें आपको 108 Megapixel का आपको Quad Camera का आपको सेट अप आपको देखने को मिलता है अगर मैं दोनों स्मार्टफोन की सेल्फी के बारे में बात करूँ तो अपको सेल्फी डेहने को मिलती है और सेल्पी में दोस्ता आपको ज़्यादा अंतर आप देखने को नहीं मिलेगा बेटरिée के बार में बात करूं तो Realme X7 में आपको 4300 pounds 10 Yah bardziej बैटरी देखने को मिलती है साथ में आपको 33 बोल्ट की आपको फार्ट चार्जिंग आपको दीखने को मिलती है जिसकी मदद से आप अपने स्मार्टफोन को 75 निट में 100% चार्ज का सकते हो और दोसो बैटरी के मामने में दोनों स्मार्टफोन काफी बैटर है क्योंकि एक साइड आपको बड़ी बैटर है काफी यूणिक सा डिजाइन है आप इहां स्क्रीन पर देख सकते हैं किसी को रियल्मी एक टिएवन के दिजाइन अच्छा लगेगा किसी को रैडमी no 10 pro max का डिजाइन अच्छा लगेगा आपको on screen में आपको देखने को मिलता है, इस बात का आप जहान रखना हो, दोनों स्मार्टफोन में आपको face ID भी आपको देखने को मिलता है, audio output के बार में बात करूँ तो realme X7 में आपको single speakers आपको देखने को मिलते हैं, अगर दोसे मैं दोनों स्मार्टफोन की starting price बताऊं, तो realme X7 की starting price आपको 90,999, इस smartphone की price है और Redmi Note 10 Pro Max की आपको 18,999 smartphone की price है, दोसो जाई से दोनों स्मार्टफोन की comparison है आपको देख सकते हैं, कई मामलों में दोसो Redmi Note 10 Pro Max काफी better है, कई मामलों में realme X7 5G कही better है, अब दोसो आता है main सवाल हमको कौन सा smartphone purchase करना चाहिए, अगर दोसो आपको performance चाहिए है, आपको अच्छी battery चाहिए हो, तो definitely आप realme X7 पे भी जा सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको 5G के साथ, आपको 5G processor आपको देखने को मिलता है, साथ में आपको far charging आपको देखने को मिलती है, अगर दोसो आपको अच्छा display चाहिए हो, अच्छा camera चाहिए हो, तो definitely आप Redmi Note 10 Pro Max में जा सकते हैं, आपको 120Hz की, आपको refreshing data देखने को मिलती है, 1008 megapixel का आपको camera देखने को मिलता है, और main बात smartphone में आपको dual studio speakers आपको देखने को मिलते हैं, तो दोसो दोनों smartphone 20,000 के range में, तो आप भी बैटन है, अगर आपको अच्छी performance चाहिए हो, तो आप Realme X7 5G पे भी जा सकते हो, अगर आपको दोस्तो अच्छा camera चाहिए हो, अच्छी display भी चाहिए हो, सब कुछ आपको अच्छा चाहिए हो, तो आप Redmi Note 10 Pro Max में भी जा सकते हो, अगर दोनों smartphone के बारे में बहुत भी जानकारी लिना चाहते हो, यानि smartphone को purchase करना चाहते हो, तो दोनों smartphone की link का आपको discussion में मिल जाएगी, दोस्तों बस फ्लाइल वीडियो में तना ही दीखने के लिए आपका धन्यवाद मुझे उम्मीद है, आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, दोस्तों भी तक आपने मेरी वीडियो को like और share भी कर दीजिए और चैनल को subscribe करना मत भूलना, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना डेली ऐसी यूनिक्स वीडियो से लेके आता रहता हूँ, दोस्तों बस फ्लाइल वीडियो में दीखने के लिए आपका धन्यवाद, जय हिंत और बंदे मातरम,